जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो हम सामान्य ज्ञान से संबंधित क्वेश्चन आंसर पढ़ने जा रहे हैं, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं। तो चलिए, आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लिया होगा, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो चलिए, आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा है? तो वह कौन सा देश है? तो वह देश है बांग्लादेश। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो कौन सी है दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी? तो इसका आंसर होगा अनाईमुडी। अगला क्वेश्चन है, किन दो पर्वत श्रेणियों के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है? तो जल्दी से बताइए वह कौन दो पर्वत श्रेणियां हैं जिनके मध्य कश्मीर घाटी स्थित है? तो इसका आंसर होगा बृहत हिमालय व पीर पंजाल। अगला क्वेश्चन है, भारत के राजस्थान, तमिलनाडु, महाराष्ट्र एवं कर्नाटक को उनके भौगोलिक क्षेत्र के घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो इनको घटते क्रम में व्यवस्थित करना है तो इसका आंसर होगा पहले राजस्थान, फिर दूसरा महाराष्ट्र, तीसरा कर्नाटक और चौथा होगा तमिलनाडु। तो चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत के किस महाद्वीप द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी है? तो जल्दी से बताइए भारत के किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी है? तो इसका आंसर होगा बैरन। अगला क्वेश्चन है, पुष्प कृषि, रेशम उत्पादन, मत्स्य पालन और बागवानी में से कौन एक भारत में नीली क्रांति से संबंधित है? तो इसमें से कौन सी नीली क्रांति से संबंधित है? तो इसका आंसर होगा मत्स्य पालन। अगला क्वेश्चन है, भारत तथा पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा एक उदाहरण है। तो किसका उदाहरण है? तो इसका आंसर होगा अध्यारोपित अध्यारोपित सीमा का, जो अध्यारोपित सीमा का यह उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, हुदहुदा चक्रवात से भारत का अग्रलिखित में से कौन सा तटीय क्षेत्र प्रभावित हुआ था? तो हुदहुद चक्रवात है, इससे कौन सा तटीय क्षेत्र प्रभावित हुआ था? तो इसका आंसर होगा आंध्र प्रदेश तट। अगला क्वेश्चन है, चंबल नदी का कौन सा जलाशय बना है? तो चंबल नदी पर कौन सा जलाशय बना है? तो इसका आंसर होगा राणा प्रताप सागर। अगला क्वेश्चन है, भारत में कोलकाता, कोचीन, मुंबई और विशाखापट्टनम में से कहाँ सबसे बड़ा पोत प्रांगण है? तो कहाँ पर है सबसे बड़ा पोत प्रांगण? तो इसका आंसर होगा कोची, कोचिन, कोचिन में सबसे बड़ा पोत प्रांगण है। अगला क्वेश्चन है, भूतापीय ऊर्जा पर आधारित मणिकरण विद्युत संयंत्र किस राज्य में अवस्थित हैं? तो इसका आंसर होगा हिमाचल प्रदेश।
अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की उत्खात भूमि परिणाम है। तो किसका परिणाम है? तो इसका आंसर होगा अवनलिका अपरदन का परिणाम है। अगला क्वेश्चन है, भारत में केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना कब की गई थी? तो कब की गई थी इसकी स्थापना? तो इसका आंसर होगा अठा उन्नीस सौ पचासी में इसकी स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, साइलेंट वैली परियोजना किस राज्य से संबंधित है? तो कौन से राज्य से संबंधित है यह परियोजना? तो इसका आंसर होगा केरल राज्य से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है। तो किसको जोड़ती है जो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना है? तो इसका आंसर होगा दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता को जोड़ती है। अगला क्वेश्चन है, मूल फल कंद और सल शल्क कंद में से आलू क्या है? तो इसका आंसर होगा कंद। अगला क्वेश्चन है, कौन सी गैस नोबल गैस कहलाती है? तो इसका आंसर होगा हीलियम। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि है, तो इसका आंसर होगा यकृत। अगला क्वेश्चन है, स्तनधारियों में श्वसन होता है, तो इसका आंसर है फेफड़ा द्वारा, फुफ्फुस फेफड़ा द्वारा। अगला क्वेश्चन है, सिरका का रासायनिक नाम है। तो क्या है सिरका का रासायनिक नाम? तो इसका आंसर होगा एसिटिक अम्ल। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है कि सिरका का रासायनिक नाम है, तो इसका आंसर है एसिटिक अम्ल। अगला क्वेश्चन है, मायोपिया किस अंग का दोष है? तो कौन से अंग का दोष है? तो इसका आंसर है नेत्र, नेत्र अंग का दोष है। अगला क्वेश्चन है, कैलोरी, किलो कैलोरी, किलो जूल और वाट में से कौन सी एक ऊष्म ऊष्मा की इकाई नहीं है? तो इसमें से ऊष्मा की इकाई कौन सी नहीं है? तो इसका आंसर होगा वाट। जो वाट है वह ऊष्मा की इकाई नहीं है। अगला क्वेश्चन है, साधारण बैरोमीटर में कौन सा से द्रव्य प्रयोग होते हैं या होता है? तो इसका आंसर होगा पारा, पारा उपयोग होता है। अगला क्वेश्चन है, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और यूरेनियम में से कौन सा एक जीवाश्म ईंधन नहीं है? तो इसमें से जीवाश्म ईंधन कौन नहीं है? तो इसका आंसर होगा यूरेनियम। अगला क्वेश्चन है, कोयला, नाभिकीय ऊर्जा, पेट्रोल और सौर ऊर्जा में से कौन सा ऊर्जा का नवीनीकरण स्रोत है? तो नवीनीकरण स्रोत कौन सा है? तो इसका आंसर होगा सौर ऊर्जा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में पंचवर्षीय योजना का विधिवत एवं वास्तविक शुभारंभ माना जाता है। तो कब माना जाता है? तो इसका आंसर होगा 11 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से। अगला क्वेश्चन है, मोनोसैकेराइड और डाइसैकेराइड और पॉलीसैकेराइड इनमें से स्टार्च स्टार्च क्या है? तो इसका आंसर होगा पॉलीसैकेराइड। अगला क्वेश्चन है, प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं। तो क्या आते हैं प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत? तो इसका आंसर है हरित पादप, हरित हरित पादप आते हैं। अगला क्वेश्चन है, ओजोन छिद्र का कारण है। तो क्या है इसका कारण? तो इसका कारण है क्लोरोफ्लुओरोकार्बन। अगला क्वेश्चन है, किस पर्यावरणविद को जल पुरुष के नाम से जाना जाता है? तो किसको जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा राजेंद्र सिंह। अगला क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन के प्रेरणा थे तो कौन थे? तो इसका आंसर है सुंदरलाल बहुगुणा। जो सुंदरलाल बहुगुणा थे यह चिपको आंदोलन के कौन थे? प्रेरणा थे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सर्वेक्षण विभाग संस्था क्या पर्यावरण से संबंधित है? तो इसका आंसर हाँ या ना नहीं में देना है। तो क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर होगा नहीं। अगला क्वेश्चन है, भारत में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? तो कौन से वर्ष लागू किया गया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? तो इसका आंसर है उन्नीस सौ बहत्तर। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में वर्ष 2011 की जनगणना में सबसे कम जनसंख्या घनत्व दर्ज किए गए था? तो कौन से राज्य में? तो इसका आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर अक्टूबर 2015 में ई सहयोग योजना किस विभाग द्वारा प्रारंभ की गई थी? तो कौन से विभाग द्वारा प्रारंभ की गई थी? तो इसका आंसर होगा आयकर, इनकम टैक्स इनकम टैक्स विभाग द्वारा प्रारंभ की गई थी। अगला क्वेश्चन है, अपनी भारत यात्रा के दौरान फेसबुक का संस्थापक मार्क जुकरबर्ग ने किस ऐतिहासिक इमारत को देखा था? तो कौन सी ऐतिहासिक इमारत को देखा था? तो इसका आंसर होगा ताजमहल को। अगला क्वेश्चन है, नवंबर 2005 में ई ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो कहाँ पर हुआ था यह शिखर सम्मेलन? तो इसका आंसर है अंटाल्या, तुर्की में। अगला क्वेश्चन है, रूस, ब्रिटेन, स्पेन और कनाडा में से कौन सा एक देश जी एट का सदस्य नहीं है? तो इसका आंसर होगा स्पेन। अगला क्वेश्चन है, द किलर इंस्टिंक्ट्स का लेखक इंस्टिंक्ट का लेखक कौन था? तो इसका आंसर होगा ओ पी सभरवाल। अगला क्वेश्चन है, I N S Viraat, I N S Sindhurakshak, I N S Rajali और I N S Vikrant में से कौन सी एक भारतीय नौसेना की पनडुब्बी है? तो इसका आंसर होगा I N S Sindhu Rakshak. अगला क्वेश्चन है, ब्राजील, रूस, दक्षिण अफ्रीका और कनाडा में से कौन सा देशों में से एक नहीं है? तो इसका आंसर है कनाडा। अगला क्वेश्चन है, किन्हें नवंबर 2015 में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में कार्यकारी निर्देशक नियुक्त किया गया था? तो किन्हें नियुक्त किया गया था? तो इसका आंसर होगा सुबीर गोकर्ण जी को। अगला क्वेश्चन है 2017 का शूटिंग विश्व कप किस देश हो, दे, देश में हुआ था? तो इसका आंसर है भारत में। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस राष्ट्रीय नेता की स्मृति में उनके जन्मदिन पर राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है? तो इसका आंसर होगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगला क्वेश्चन है, किस संस्था को पिंजरे में बंद तोता कहा गया है? तो इसका आंसर है केंद्रीय जांच आयोग को, सीबीआई को। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश लघु उद्योग निगम की स्थापना हुई थी, तो कब हुई थी इस निगम की स्थापना? तो इसका आंसर होगा उन्नीस सौ इकसठ में। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब पारित हुआ था? तो यह अधिनियम कब पारित हुआ था? तो इसका आंसर है 2005 में। अगला क्वेश्चन है, गोल्ड एक्सपोर्ट प्रमोशन पार्क कहाँ स्थित है? तो यह पार्क कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर होगा इंदौर में। अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की जनसंख्या है तो कितनी थी? तो इसका आंसर होगा सात दशमलव दो करोड़। अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है, तो कौन सा है? कौन से जिले में सबसे अधिक जनसंख्या है मध्य प्रदेश में? तो इसका आंसर होगा इंदौर। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था है, तो क्या है मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था? तो इसका आंसर होगा कृषि प्रधान। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में खनिज नीति किस वर्ष घोषित हुई थी? तो कब हुई थी घोषित खनिज नीति? तो इसका आंसर है उन्नीस सौ पंचानवे में। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का के उद्देश्य हैं, तो कौन से उद्देश्य हैं? तो इसका आंसर है गांव को मुख्य सड़क से जोड़ना और पक्की सड़क बनाना, यह प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के मुख्य उद्देश्य हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में औद्योगिक पिछड़ेपन के कारण हैं, तो कौन से कारण हैं? तो इसका आंसर है वित्त का अभाव। अगला क्वेश्चन है, दस सौ चौबीस किलोवाट बराबर होता है, तो क्या होता है दस सौ चौबीस किलोबाइट के बराबर? तो इसका आंसर होगा एक मेगाबाइट। अगला क्वेश्चन है, एक्सेल स्प्रेडशीट की मूल इकाई जहां पर डा, डाटा एंट्री की जाती है कहलाती है। तो क्या कहलाती है? तो इसका आंसर है सेल। अगला क्वेश्चन है, गूगल ने किस वेब ब्राउजर को विकसित किया था? तो कौन से वेब ब्राउजर को विकसित किया था? तो इसका आंसर है क्रोम। क्रोम को विकसित किया था। अगला क्वेश्चन है, विप्रो कंपनी के प्रमुख कौन हैं? तो कौन से विप्रो कंपनी के प्रमुख? तो इसका आंसर है अजीम प्रेमजी। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर में फैलने वाला वायरस है तो कौन सा है? तो इसका आंसर होगा कंप्यूटर प्रोग्राम। अगला क्वेश्चन है, स्पेन किस विषय से संबंधित शब्द है? तो कौन से विषय से संबंधित शब्द है? तो इसका आंसर होगा कंप्यूटर से। अगला क्वेश्चन है, बाइडू पैकेट पैकेट्स और कुकीज में से कौन सा एक सर्च इंजन है? तो इनमें से एक सर्च इंजन है बाइडू। अगला क्वेश्चन है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हेतु प्रिंटर, स्कैनर, वेबकैम और माउस में से कौन सा डिवाइस अभी अनिवार्य है? तो कौन सा डिवाइस अनिवार्य है? तो इसका आंसर होगा वेबकैम। अगला क्वेश्चन है, एच टी टी पी का पूरा नाम क्या है? तो जो एच टी टी पी है इसका पूरा नाम क्या है? तो इसका आंसर होगा hyper hyper text transfer protocol. अगला क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति नियम उन्नीस सौ पंचानवे की किस धारा के अंतर्गत जिला स्तरीय सतर्कता और मॉनिटरी समिति के गठन का उपबंध किया गया है? तो इसका आंसर है धारा सत्रह के अनुसार। अगला क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की किस धारा में भारतीय दंड संहिता के कतिपय उपबंधों को लागू होना उपबंधित है? तो इसका आंसर होगा धारा छः के अनुसार। अगला क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस सौ नवासी के उद्देश्यों को क्रियान्वित करने के लिए नियम बनाने की शक्तियाँ किन्हें प्राप्त हैं? तो किन्हें प्राप्त हैं? तो इसका आंसर होगा केंद्र सरकार को। अगला क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की किस धारा में अग्रिम जमानत प्रतिबंधित है? तो इसका आंसर है धारा अठारह में। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ स्थित है। जो धूपगढ़ है यह कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर होगा महादेव पहाड़ियों में। अगला क्वेश्चन है, कौन सी श्रेणी यमुना और सोन के मध्य जल द्विभाजक का कार्य करती है? तो इसका आंसर है कैमूर। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन चंडी पंचमढ़ी कहाँ स्थित है? तो जो पंचमढ़ी है कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर होगा महादेव पहाड़ियाँ।
अगला क्वेश्चन है, तवा किस नदी की सहायक नदी है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर होगा नर्मदा। अगला क्वेश्चन है, भेड़ाघाट पर कौन सा जलप्रपात स्थित है? तो कौन सा जलप्रपात स्थित है भेड़ाघाट पर? तो इसका आंसर है धुआंधार। अगला क्वेश्चन है, चंबल घाटी मध्य प्रदेश के किस भौतिक विभाग में स्थित है? तो कौन से भौतिक विभाग में स्थित है? तो इसका आंसर है मध्य भारत पठार। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की जलवायु किस प्रकार की है? तो कौन से प्रकार की है मध्य प्रदेश की जलवायु? तो इसका आंसर है मानसून प्रकार। अगला क्वेश्चन है, लेखिका, अभिनेत्री, पत्रकार और राजनेत्री में से सुमित्रा सेन कौन थी? तो कौन थी सुमित्रा सेन? तो इसका आंसर है अभिनेत्री। अगला क्वेश्चन है, भारत के उनतीसवें राज्य की राजधानी है। तो कौन है भारत के उनतीसवें राज्य की राजधानी? तो इसका आंसर होगा हैदराबाद। तो उनतीसवां राज्य कौन था? तो उनतीसवां राज्य था तेलंगाना। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कान्हा बाबा का मेला कहाँ लगता है? तो इसका आंसर है सोडलपुर में। अगला क्वेश्चन है, उदयगिरी की गुफाएँ मध्य प्रदेश के कौन से जिले में हैं? तो जो उदयगिरी की गुफाएँ हैं वह मध्य प्रदेश के कौन से जिले में है? तो इसका आंसर होगा विदिशा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा पर्यटन स्थल मूर्ति कला का तीर्थ कहलाता है? तो कौन सा पर्यटन स्थल कहलाता है? तो इसका आंसर होगा खजुराहो। अगला क्वेश्चन है, कौन सी जनजाति लोहासुर को अपना देवता मानती है? तो कौन सी जनजाति है भाई? तो इसका आंसर होगा अगरिया। अगला क्वेश्चन है, भारत भवन कहाँ है? तो जो भारत भवन है यह कहाँ पर है? तो इसका आंसर होगा भोपाल में। अगला क्वेश्चन है, प्रतिशत की दृष्टि से मध्य प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है? तो कौन सा है वह जिला? तो इसका आंसर है झाबुआ। अगला क्वेश्चन है, सेंसेक्स, बीएसई, निफ्टी और सेप्स में से कौन सा एक शेयर बाजार के संदर्भ में अप्रासंगिक है? तो इसका आंसर होगा सेप्स। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक कौन सा है? तो कौन सा है भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका आंसर होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अगला क्वेश्चन है, शेरशाह का मकबरा कहाँ है? तो कहाँ पर है शेरशाह का मकबरा? तो इसका आंसर है सासाराम में। कहाँ पर है? सासाराम में। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी के गुरु का नाम क्या था? तो क्या नाम था? तो इसका आंसर है रामदास। अगला क्वेश्चन, हम भारत के लोग शब्दों का प्रयोग भारतीय संविधान में कहाँ किया गया है? तो कहाँ पर इसका प्रयोग किया गया है हम भारत के लोग? तो इसका आंसर है संविधान की प्रस्तावना में इन शब्द का प्रयोग किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का संरक्षक किसे कहा गया है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो किसे कहा गया है भारतीय संविधान का संरक्षक? तो इसका आंसर है सर्वोच्च न्यायालय को।
अगला क्वेश्चन है, बलवंत राय मेहता समिति ने किस प्रकार की पंचायती राज व्यवस्था की अनुशंसा की थी? तो इसका आंसर है त्रिस्तरीय, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की अनुशंसा की थी। अगला क्वेश्चन है, वैज्ञानिक समाजवाद का श्रेय जाता है, तो इसका आंसर है कार्ल मार्क्स को। अगला क्वेश्चन है, भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ था? तो कौन से राज्य का गठन हुआ था? तो इसका आंसर है आंध्र प्रदेश राज्य का गठन हुआ था भाषाई आधार पर। अगला क्वेश्चन है, निकोलो कॉन्टी कौन थे? तो कौन थे निकोलो कॉन्टी? तो इसका आंसर है इटली का एक यात्री जिसने विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट का मक्का किस मैदान को कहा जाता है? तो कौन से मैदान को कहा जाता है क्रिकेट का मक्का? तो इसका आंसर है लॉर्ड्स, लॉर्ड्स के मैदान को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, फुटबॉल को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया? तो कब शामिल किया गया था? तो इसका आंसर है 1908 में। कहाँ पर? लंदन में। चटगांव आर्मरी रेड से सूर्य सेन, भगत सिंह, रामप्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्लाह इनमें से कौन संबंधित था? तो इसका आंसर है सूर्य सेन। अगला क्वेश्चन है, वेवेल योजना किस वर्ष प्रस्तुत की गई थी? तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है 1945 में। अगला क्वेश्चन है, भूमि अधिग्रहण अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी का उद्देश्य क्या भारत में भूमि सुधार प्रक्रिया को बढ़ावा देना था? तो क्या है इसका आंसर? तो इसका आंसर है नहीं। अगला क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी, कौशिक बसु, अमर्त्य सेन और पी वी चिदम्बर चिदम्बर इनमें से कौन नीति आयोग से संबंधित है? तो इसका आंसर होगा नरेंद्र मोदी। अगला क्वेश्चन है, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे को किस धारा में लोक सेवा की परिभाषा दी गई है? तो इसका आंसर है धारा दो। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी को दबाना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और आप हमें कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसा लगा। जय हिंद।